हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है Veneer Vs Mdf. इस वीडियो में हम देखेंगे कि Veneer और Mdf में क्या अंतर है, Veneer और Mdf का यूज़ हम इंटीरियर प्रोजेक्ट्स में कहां-कहां कर सकते हैं, फर्नीचर में Veneer और Mdf यूज़ करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। साथ ही देखेंगे Mdf और Veneer पर हम कौन सा पेंट और पॉलिश फिनिश दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं Mdf और Veneer में क्या अंतर होता है। Mdf का पूरा नाम मीडियम डेंसिटी फाइबर बोर्ड है। इस बोर्ड की मैन्युफैक्चरिंग हार्डवुड और सॉफ्टवुड के स्मॉल वुड फाइबर से की जाती है। क्योंकि ये वुड फाइबर्स पार्टिकल्स बहुत छोटे होते हैं, इसलिए इनकी अपीयरेंस को नहीं देखा जा सकता। MDF board manufacturing wood fibres, wax और रेसिन के मिक्सचर से की जाती है। इसे हाई टेम्परेचर और प्रेशर से पैनल्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। Mdf बोर्ड का प्राइस चौंतीस रुपये पर स्क्वायर फीट से स्टार्ट हो जाता है। Mdf board चार, छः, आठ, बारह, अठारह, बीस और पच्चीस एम एम तक थिकनेस में मिलते हैं। यह चार फुट बाय आठ फुट के साइज में मिलता है। हर मटेरियल के कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस होते हैं। पहला, Mdf को अगर Veneer के साथ कंपेयर करते हैं तो यह Veneer से सस्ते होते हैं। दूसरा, Mdf का सरफेस फिनिश स्मूथ होता है और यह पेंटिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। इस पर डीको या फिर पीयू हाई ग्लॉस पेंट बहुत अच्छी फिनिश देता है। तीसरा, Mdf का यूज़ आप जाली वर्क, पार्टीशन डिज़ाइन में भी कर सकते हैं। इसकी कटिंग और कार्विंग बहुत आसान होती है। चलिए अब इसके कुछ डिसएडवांटेजेस भी देख लेते हैं। पहला डिसएडवांटेज ये है कि यह पानी से ख़राब हो जाता है। Mdf को पानी से बचाना पड़ता है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि Mdf की स्क्रू होल्ड कैपेसिटी प्लाईवुड और ब्लॉक बोर्ड की तुलना में कम होती है। तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि Mdf बहुत आसानी से डैमेज होता है। इसकी सप्लाई और इंस्टॉलेशन के दौरान Mdf को एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि यह आसानी से क्रैक और बेंड हो जाता है। चलिए अब Veneer को समझते हैं। Veneer टेक्निकली एक थिन लेयर है हार्डवुड की। यह लेयर तीन से चार एम एम तक होती है। इस लेयर को सस्ती प्लाई पर ग्लू और एडहेसिव का यूज़ कर पेस्ट किया होता है। Veneer एक रियल वुड की थिन लेयर होती है। इसे पॉलिश और पेंट दोनों किया जा सकता है। Veneer प्लाई की थिकनेस सिर्फ छः एम एम की ही होती है। यह चार फुट चौड़े और आठ फुट लंबे साइज में आता है। फर्नीचर में Veneer के यूज़ के भी कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। चलिए देखते हैं Veneer के यूज़ करने के क्या एडवांटेजेस हैं।
पहला एडवांटेज ये है कि Veneer दिखने में रियल वुड की तरह ही होता है। रियल वुड की जगह आप Veneer का यूज़ कर सकते हैं। दूसरा एडवांटेज ये है कि Veneer रियल वुड की तुलना में बहुत सस्ते होते हैं। Veneer पर मेलामाइन, लेकर और नेचुरल पॉलिश की जा सकती है। Veneer पर पेंटिंग रिकमेंड नहीं की जाती क्योंकि इसकी सरफेस फिनिश रफ होती है। चलिए अब Veneer के डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं। हर पेड़ अलग होता है, इसलिए हर Veneer प्रोडक्ट की यूनिक अलग अपीयरेंस होती है। आपको तो पता ही है, एक पेड़ पूरी दुनिया में एक ही तरह का होता है, इसलिए हर पेड़ से बनी हुई Veneer भी थोड़ी डिफरेंट होती है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि Veneer का कलर सनलाइट में कुछ समय बाद फेड हो जाता है। Veneer का प्राइस पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट से शुरू होता है। चलिए अब हम आपको Veneer और Mdf का यूज़ टीवी यूनिट और अलमीरा में दिखाते हैं। यह हमारी साइट की वीडियो है। टीवी यूनिट के फ्रंट पैनल पर Mdf का यूज़ किया गया है और शेल्फ्स पर Veneer का यूज़ किया गया है। Mdf और Veneer को प्लाई पर पेस्ट किया गया है। Mdf पर हम डीको पेंट करेंगे और Veneer पर मेलामाइन पॉलिश की जाएगी। सिमिलरली अलमीरा में भी डोर पर Mdf को प्लाई के ऊपर पेस्ट किया गया है और बीच में Veneer का आठ इंच का पट्टा डिज़ाइन के लिए दिया गया है। ऊपर के शटर पर भी Veneer का यूज़ किया गया है। इस अलमीरा पर भी Mdf पर डीको पेंट और Veneer पर मेलामाइन पॉलिश की जाएगी। आजकल Mdf और Veneer दोनों के कॉम्बिनेशन से फर्नीचर डिज़ाइन किए जाते हैं, जो एक मॉडर्न डिज़ाइन है। आप भी इन दोनों मटेरियल का यूज़ अपने फर्नीचर में ज़रूर करें। होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.